नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों अभी आप जो ये घोल देख रहे हैं ये दोस्तों सी फीड का घोल है, जो कि समुद्र के तलों के घासों से बनाया जाता है। ये पूरी तरह से जैविक होता है। तो इनका प्रयोग दोस्तों आज हम अपने कद्दू के छोटे पौधे पर करने वाले हैं। अभी दोस्तों पौधे आप देख सकते हैं बहुत ही छोटे हैं, लगभग 15 से 20 दिन के पौधे हो चुके हैं। और ये पौधे को दोस्तों हम लोग खरपतवार से बचाने के लिए अगल बगल में रेत डाल दिए हैं कुछ इस तरीके से। तो इनमें दोस्तों अभी खरपतवार है, देख सकते हैं बहुत ही कम निकला हुआ है। इन्हीं पौधों में हम जो सी फीड है उसका उपयोग करने वाले हैं। यह जो आप हमने फर्टिलाइज़र आपको बताया है, जो सी फीड है, इसको दोस्तों कहीं कहीं पर जैम के भी नाम से जाना जाता है। ये छोटे छोटे दाने के आकार के होते हैं, तो जिसको पीस कर मैंने कुछ इस तरीके से घोल तैयार कर लिया है और इन्हीं का प्रयोग हम अपने पौधे पर करेंगे। इसी घोल से दोस्तों जो अपना कद्दू का पौधा है वो अपना भोजन बनाएगा और अपना उत्पादन क्षमता बढ़ाएगा। तो चलिए दोस्तों प्रयोग करने से पहले यहाँ की जो मिट्टी है उसको हल्का सा भुरभुरा कर लेते हैं। अपने हल्के हाथों से दोस्तों भुरभुरा कर लेते हैं और खरपतवार ना उगे इसके लिए हमने यहाँ पर रेत का जो एक हल्की परत है उनको बिछा दिया है, जिससे हमें बहुत ही अच्छा बेनिफिट देखने को मिला है। तो खरपतवार नहीं है दोस्तों। चलिए यहाँ पर मैं फटाफट निंदाई गोड़ाई कर देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ को मैंने हल्का सा जड़ के आसपास को भुरभुरा कर लिया है निंदाई गोड़ाई करके। अब बारी आती है इनमें फर्टिलाइज़र को डालने की। जो हमने फर्टिलाइज़र तैयार किया है उसको दोस्तों इसमें किस तरीके से आपको भी प्रयोग करना है उसके विषय में आपको जानकारी देंगे। यही समय होता है दोस्तों पौधे को अच्छी तरीके से केयर टिप्स करना, चूँकि पौधा एक बार अच्छी तरीके से बढ़ जाता है तो उनमें फल फुलाने शुरू हो जाते हैं। तो ये देखिए हमारा फर्टिलाइज़र पूरा काले रंग की है और ये लगभग एक पौधे के लिए सौ सौ से सौ से डेढ़ सौ एम एल पानी की मात्रा हमने उपयोग किया है और इनको दोस्तों डायरेक्ट इनकी जड़ों में हमने डाल दिया है। आप चाहे तो ऊपर से इनमें पानी की और मात्रा डाल सकते हैं, लेकिन दोस्तों यदि मेरी जो ज़मीन है, जो कद्दू के पौधे हैं वो गीला होने के कारण मैं इसमें सिर्फ अपना फर्टिलाइज़र उपयोग किया हूँ। तो आपकी ज़मीन यदि सूखी है तो आप दोस्तों ऊपर से डेढ़ से दो लीटर पानी आप पौधे पे दे सकते हैं। तो अब दोस्तों हमारे पौधे इनमें जो हमने फर्टिलाइज़र डाला है उनसे अपना भोजन बनाकर बहुत तेज़ी से वृद्धि कर लेगा। साथ में इनकी नई नई पत्तियां भी आने लगेंगी। अभी आप इनके पत्तियां फल देख सकते हैं कितनी अच्छे तरीके से फ्रेश और गहरे हरे रंग की दिखाई दे रही है। इनमें अभी किसी भी प्रकार का रोग नहीं है दोस्तों। तो ये था दोस्तों एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों यह इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को हिट ज़रूर करिए ताकि कोई भी वीडियो की इन्फॉर्मेशन आप उसको मिस ना कर सकें। तो मिलते हैं दोस्तों।